प्रकृति के नैसर्गिक सौंदर्य और धार्मिक आस्था का अद्वती संगम है गुप्त गोदावरी गंगा गुप्त गोदावरी बसत जहां सुर्शिद्ध सेवा प्रेम प्रतीत सो प्रकट मिले नवनित्ध चित्रकूट अपने आप में ही एक प्रसिद्ध तीर्थ है त्रेता युग में अपने 14 वर्षों के वनवास की समय भगवान श्रीराम जी अपनी पत्नी एवं भाई समेथ चित्रकूट के इन जंगलों में आये थे उत्तरप्रदेश ममध्यप्रदेश की सीमा में इस्थित चित्रकूट अनेक धार्मिक तीर थस्तलों से भरा हुआ है नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका दबंजारा मेन में और आज हम देखेंगे गुप्त गोदावरी की यात्रा गोदावरी नदी का नाम लेने पर महरास्ट्र के त्रयम्बकेश्वर का नाम सामने आता है पर गुप्त गोदावरी की यात्रा काफी रहस्यमई है चित्रकूट का हरदय कहे जाने वाले राम घाट से दक्षण की दिसा में लगबग 18 किलोमेटर की दूरी पर है दो प्राक किया था प्रथमही देवही गिरगुहा राखिर रुचिर बनाए राम क्रपा निधी कचुक दिन वास करेंगे आए यात्रा मार्ग के दोनों तरफ सजी हुई फूलों की मालाओं की इवं प्रशाद की दुकानों से प्रशाद लेने के बाद यात्री प्रशाशन द्वारा निर्धारित टिकर को खरीद कर निर्धारित रास्ते से उपर चड़ते हुए प्रथम प्रवेश द्वार के बाहर पहुचते हैं यहां की गुफा का रास्ता बहुत ही जादा सक्रा है यहां से नीचे उतर कर अंदर की ओर जाने पर आप अचानक एक नई दुनिया में प्र सपाला चित्रकूट आयत तहिकाला राम प्रनाम कीन सबकाहु मुदत देव लह लोचन लाहु राम दरबार में आगे की तरफ सुया माता जी की प्रतिमा है जहां से आगे आने पर सीता कुंड के दर्शन होते हैं कहा जाता है कि यहां माता सीता इसनानकिया करती थी इस कुं जहां से गोदा वरी नदी गुबत रूप से प्रकट होती हैं सैलानी और दर्शनार्थी यहां आगे आते हैं और आगे की तरफ इन्हें मिलता है खटखटा चोर ऐसी लोकोकती है कि वनवासकाल में माता सीता जी के वस्तरों को चुराते हुए मयंगर आक्षस भागा था इ एक बाल से उसे इहां लटका कर गुफा में ही बांद दिया था जिसके लटकने के कारण खट-खट की आवाज आते थी और लोग इस जखे को खट-खटा चोर कहने लगे प्रथम गुफा से आगे बाहर आने पर दूसरी और हम जाते हैं दूसरी प्रवेश गुफा में कथा कहती है कि श्रीराम जी के चित्रगुट आग्मन की जानकारी पाकर महर्शी गौतम की पुत्री गोदावरी जी नाशिक से गुप्त रूप में भूमिगत माल्क से होते हुए यहां आके प्रकट हुई थी इस कारण इस गुफा को गुप्त गोदावरी नाम मिला था पत्रीली चट्टानों की सकरी गुफा में गुटनों तक के पानी में आगे चलते हुए भक्त इश्वरी आस्था के साथ वो प्राक्रतिक नैसर्गिक सौंदरिका आनंद लेते हुए भगवान का जाब करते जाते हैं गुफा से बहती हुई साप स्वक्ष पानी की धारा आपको त्रेता युक के समय की घटना क्रमों का प्रत्यक्ष साक्षी बना देती है आश्चर और कौतूहल के विचारों से भरे हुए वक्त आगे चलकर गुप्त गोदावरी उद्गम कुंड के पास दर्शन के लिए प सबसर सिंधु नदी सबनाना मंदा किनिकर करह बखाना उदय अस्तगिर अरुकैलासु मंदर मेरु सकल सुरबासु सारे तलाब समुद्र नदियां और अनेको नद सभी मंदाकनी नदी की प्रशंचा करते हैं उदयाचल अस्ताचल कैलाश मंदराचल और सुमेद आधी जो स सबही इस मंदाकनी नदी की प्रशंचा करते हैं बाहर वहती हुई गुप्त गोतावरी नदी की जल्धारा कई कुंडों से होते हुए आगे जाकर वापस लुप्त हो जाती है परम रम्य स्तीर्थ पर अतिही सुलभ विशाल राजत दो सुन्दर गुफा सुनों उन्ही का ह प्रकरती और आध्यात्म के साथ साथ अपने इश्वरी महत्ता के कारण गुप्त गोदावरी धाम चित्रकूट के प्रसिद्ध पर्यटानिस्थनों में श्रेष्ट माना जाता है हर साल विशिष्ट उत्समों तेवहारों के साथ साथ वृत साधना तिथियों में यहां श् पिचार और सुझाव कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा हमें आपके कमेंट का इंतजार रहेगा यदि आप चैनल पे पहली बारा हैं तो दबंजारा मैं चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी परेटन यात्रा में जुड़ जाएए स्वस्त रहिए प्रसंद रहिए और देखते रहिए दबंजारा मैं को